नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. तुला राशि वालों, आपके सबसे बड़े दुश्मन कौन है, यानी शत्रु राशि कौन सी है, वो कौन से नाम वाले लोग हैं जिनसे आपको धोखा कभी ना कभी मिलेगी ही मिलेगी। और किस मामले में? ऐसा नहीं है कि धोखा हंड्रेड परसेंट मिले, एक परसेंट ही सही, पर ऐसा राशिगत स्वभाव होता है। कहीं ना कहीं ये जो हमारा जीवन है, हमारी जो राशियाँ हैं, इनका एक अलग तरंग होता है, सबका अलग नेचर होता है। और अगर आपके तरंग सामने वाले आपके शत्रु राशि हैं, उनका तरंग दोनों अलग होगा, दोनों में कहीं कोई मैच नहीं होगा। अब जब आप लोगों के बात विचार में मैच नहीं हुआ तो इसे ही कहते हैं आपकी उनके साथ नहीं बन पा रही। तो हमारे ज्योतिष में इन्हें शत्रु राशि कह दिया जाता है। ऐसा आप मान के चलिए, ज़्यादा गहराई में जाने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन हाँ, ज्योतिष इस जिंदगी के लगभग सभी पन्ने खोल सकता है, ये भी सत्य है। आज हम तुला वालों को कुछ गलतियां करने से बचने के लिए बहुत सारी बातें बतलाने वाले हैं। आज बात करेंगे आपके शत्रु राशि कौन है, मित्र राशि कौन है और कौन से राशि के साथ दोस्ती आपको जरूर करना चाहिए, एक मित्र जरूर बनाना चाहिए जो आपको कदम कदम पर सही राह पर ले जाएगा, भटकने से बचाएगा। लकी कौन है आपके लिए सबसे ज़्यादा लकी राशि, और साथ ही ये भी बताएंगे वो कौन से नाम वाले लोग हैं जो आपको, जिनसे सावधान रहना है, और कौन से नाम वाले लोग हैं जो आपके लिए हर हाल में अच्छे होते हैं। साथ ही तुला राशि की जो लड़कियां हैं, महिलाएं हैं, इनका ससुराल कैसा होता है, इनकी सासू माँ कैसी होती है, तमाम बातें आपके साथ साझा करेंगे, आपके वैवाहिक जीवन के बारे में भी बातें करेंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहें और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। तुला राशि वालों, एक बार फिर से हम कहना चाहेंगे कि आप किसी भी बात को ज़्यादा सीरियस लेकर रिश्ते ना तोड़ें, पहली बात। दूसरी बात, आप सुनिए, समझिए हम आपसे कहना क्या चाहते हैं। कई बार होता है आप पार्टनरशिप में कहीं व्यवसाय कर रहे हो, वो शत्रु राशि का है, हो सकता है यहाँ पर कुछ बातों को लेकर अनबन हो जाए, आपके बात विचार ना मिले, तो ये होता है शत्रु राशि। आप वर्क करते हो, आप ऑफिस जाते हो, वहाँ पे बहुत सारे लोग आपके साथ काम करते हैं, हर किसी का नाम अलग-अलग है, बहुत सारे लोग आपके साथ बहुत अच्छे से भाव रखते हैं, प्रेम भाव, तो उनका नाम भी हो सकता है आपके बिल्कुल आपके मित्र राशि वाला हो। जो व्यक्ति आपको पसंद नहीं करता, हो सकता है वो शत्रु नाम वाले लोग हो। तो इस तरह की चीज़ें होती है, तो बहुत बार हम नहीं जान पाते क्योंकि लोग मीठी छुरी भी होते हैं। कैसे बचें और लोगों को कैसे पहचानें, तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जानते हैं आपको धोखा मिलने की संभावना किस राशि से सबसे ज़्यादा होती है और किन से आपको बचना है किस मामले में।
ये जो तुला वाले होते हैं, ये शुक्र की राशि है और शुक्र का राशि होने के कारण आकर्षक भी बहुत होते हैं। बस ये समझ लें कि आकर्षक व्यक्तित्व के स्वामी होते हैं। बड़े अच्छे बिजनेसमैन होते हैं, बड़े अच्छे पार्टनर होते हैं और दोस्तों के लिए तो जान भी दे सकते हैं। महँगे कपड़े पहनना, परफ्यूम लगाना, करीने से रहना बड़े शौकीन होते हैं। इनका शायद तुला वालों की तरह कोई भी नहीं। आपको लग्जरी लाइफ पसंद है। आप किसी भी, ऐसा नहीं है कि हर तुला वाले करोड़पति होते हैं, आप किसी भी परिस्थिति में रहते हैं, आप अपने आप को सलीके से व्यवस्थित रखना जानते हैं और आपका ये हुनर आपको अलग ही लेवल पर ले जाता है। आप सबसे हट कर दिखते हो। आपको कोई मूर्ख नहीं बना सकता क्योंकि आपकी बुद्धि बहुत तेज होती है। वैसे शुक्र वाले क्षेत्र में आप दौलत, शोहरत, इज्जत, रुतबा सब कुछ कमा सकते हैं। वैसे तो शुक्र की राशि है तुला राशि, लेकिन आज हम बात कर रहे हैं सबसे पहले आपके कौन हैं ऐसे राशि वाले जिनसे थोड़ा सा बच कर रहना चाहिए। वृश्चिक राशि, धनु राशि और मीन राशि। याद रखिएगा, वृश्चिक राशि, धनु राशि और मीन राशि, इन तीन राशियों से तुला वालों को धोखा मिलने की संभावना सबसे ज्यादा होती है। वृश्चिक, धनु और मीन राशि। और साथ ही यहाँ पर धोखा कहाँ मिलता है? दोस्ती के मामले में, प्रेम के मामलों में, संपत्ति के मामलों में यहाँ आपको धोखा मिलता है। अब जैसे आप प्रॉपर्टी वगैरह ले रहे हो या बहुत तरह की चीज़ें मैटर होती है या आपका लव है, तो जरा संभल के वृश्चिक, धनु और मीन राशि से थोड़ा सा संभल के रहिएगा, क्योंकि यहाँ हमने जैसा आपको बताया दोस्ती, प्रेम और संपत्ति, इस मामले में धोखा मिलने की संभावना अधिक होती है। अब मान लेते हैं आपके बहुत अच्छे दोस्त हैं, आप उनसे बहुत प्रेम करते हो, आपके लव है, आप नहीं उनको छोड़ना चाहते और आप ये भी नहीं चाहते कि वो आपको धोखा दे। अब क्या करेंगे? अगर आप तुला राशि के हैं तो बुधवार के दिन भगवान श्री कृष्ण को तुलसी के पत्ते अर्पित करें और ये आप हर बुधवार के दिन कीजिए। इससे क्या होगा कि धोखा देने वाला आपको धोखा देने के पहले दो बार सोचेगा, क्योंकि उसकी बुद्धि ही बदल जाएगी, वो आपको धोखा देने की सोचेगा भी नहीं। करते रहें, क्योंकि भगवान में बहुत शक्ति है, वो पूरी की पूरी लाइफ बदल देते हैं एक ही झटके में, हर कोई जानता है। अब बात करते हैं किस राशि के व्यक्ति के साथ आप सबसे ज़्यादा आपकी निभेगी, या फिर वो राशि के लोग आपको हर कदम पर सहायता करेंगे, आपके साथ खड़े रहेंगे। वो कौन से राशि वाले हैं जो आपके लिए सब कुछ न्योछावर कर सकते हैं? तो तुला राशि वालों के सबसे अच्छे दोस्त होते हैं, सबसे अच्छे मित्र होते हैं मकर राशि, कर्क राशि। लेकिन एक वृषभ राशि का दोस्त जरूर बनाइएगा तो आपको प्रेम के और रिश्तों की जो मुश्किलें हैं उनसे आप बचे रहेंगे। वृषभ राशि वाले से अगर आप दोस्ती रखते हैं तो आप प्रेम के मामलों में और रिश्तों के मामलों में मुश्किलों से बचे रहेंगे, धोखा नहीं खाएंगे, याद रखिएगा। अब बात करते हैं वो कौन से नाम वाले लोग हैं जिनके साथ आपको बहुत अच्छी आपकी जमेगी, उनसे आपको हर हाल में लाभ होगा, और कौन से नाम वाले लोग हैं जो आपको हर कदम पर धोखा देंगे। तो देखिए, आपके लिए जो सबसे शुभ अक्षर है, हम नाम का पहला अक्षर बताएंगे। तुला राशि वालों, आपके लिए लकी अक्षर हैं S H S K G H, यानी तालब स, स, क, घ। फिर से सुन लें, एस एच यानी तालब स, एस यानी स, के यानी क, जी एच यानी घ। ये आपके लिए लकी अक्षर हैं और सबसे ज़्यादा फायदेमंद कोई अक्षर है तो वो है एस। एस नाम से कोई भी आप काम कीजिए, आपके लिए ये लकी अक्षर है, आपको सफलता दिलाएगा, याद रखिएगा। लेकिन सवाल है कि आपके लिए अनलकी कौन से अक्षर है, कौन से अक्षर है जो आपके लिए शुभ नहीं होते, तो वो है सी एच एम एन यानी च म न। फिर से सुन लें, सी एच यानी च, एम यानी म, एन यानी न। यानी ये जो तीन अक्षर हैं ये आपके लिए हर हाल में अच्छे नहीं हैं। अब कोई अपने हैं, कोई करीबी हैं, कोई बात नहीं, एडजस्ट तो पूरा दुनिया कर रहा है, हर कोई कर रहा है, आप भी कीजिए। लेकिन हाँ, अगर आपको एकदम से किसी के साथ संबंध बनाने हैं तो थोड़ा सा आप परहेज कर सकते हैं, ये ज्योतिष कहता है। अब पूर्णतया हर चीज़ आप अपने दिमाग का भी कभी-कभी यूज कर लें तो बेहतर होगा। तो चलिए अब बात करते हैं आपके वैवाहिक जीवन की और आपके ससुराल वाले बात पक्ष की। तो तुला राशि वालों, आपका जो वैवाहिक जीवन होता है, आपका जो जीवन साथी होता है ना, दोनों अच्छा होता है। और आपका जो वैवाहिक जीवन है सबसे अच्छा किन के साथ निभेगा? मकर राशि, कुंभ राशि, मेष राशि। इनके साथ अगर आप विवाह करते हैं तो बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी निभेगी। लेकिन वृश्चिक, कन्या, मीन, इनसे थोड़ा सा विवाह करने से आपको बचना चाहिए, क्योंकि वैवाहिक जीवन में थोड़ी बहुत समस्याएँ परेशान कर सकती है। अगर आपके वैवाहिक जीवन में बहुत ज़्यादा परेशानी है, टेंशन है, अच्छी नहीं है, तब रोज़ सुबह बजरंग बाण का पाठ करें तो आपको लाभ होगा। अब बात करते हैं तुला राशि की महिलाओं की। देखिए, तुला राशि की जो महिलाएँ होती हैं, इनका वैवाहिक जीवन की हम बात कर रहे हैं तो इनके वैवाहिक जीवन में इनका मायका वाला पक्ष प्रॉब्लम देता है। इनके माता-पिता वैवाहिक जीवन में समस्या का कारण बनते हैं। बहुत सारे दर्शकों को ये बातें अच्छी नहीं लगे, लेकिन ये ज्योतिष कहता है ऐसा होता है अमूमन। अगर ऐसा कुछ है, नहीं हो रहा तो बहुत अच्छी बात, अगर है तो हनुमान जी का दर्शन करें रोज सुबह, या कम से कम मंगलवार को मंदिर जाकर जरूर मत्था टेकें। अब बात करते हैं आपके सासू माँ की। तो यहाँ पर देखिए तुला राशि वालों, आपकी जो सासू माँ है ना, अपने अपने मामलों में आज़ाद होती हैं। यानी आप तुला राशि वाली महिलाएं, बहू जो हैं वो भी आज़ाद होती हैं, सासू माँ भी आज़ाद होती हैं, लेकिन धन के खर्चों को लेकर थोड़ा सा तालमेल खराब हो जाता है। अब सास बहू की बातों का और बहू सास की बातों का सम्मान करे तो अच्छा है। शुक्रवार के दिन खट्टी चीज़ें मत खाइए। उपाय बहू को ही करना है, यानी आप तुला राशि वाली बहू को करना है। और मंगलवार के दिन मीठी चीज़ बनाकर अपनी सासू माँ को खिलाइए, प्रेम बना रहेगा, सामंजस्य बढ़ेगा। फिलहाल आपसे विदा लेंगे। पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। वैसे भी हमने आपके साथ बहुत सारी आज बातें बात शेयर की है, उम्मीद है पसंद तो आएगा और आपके कमेंट्स का हमें इंतजार रहेगा। हर हर महादेव, धन्यवाद।